आप सभी का Fitter Fighter चैनल में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको बताने वाला हूं फिटर theory का पेपर जो 2017 में सेमेस्टर वन में हुआ था। तो ये जो सेमेस्टर वन में हुआ था, तो इस साल के जो हमारे पेपर हो रहे हैं उनमें भी जो हमारा theory का पेपर होगा वो सेमेस्टर वन का ही होगा, जो 15 मार्च के बाद होने वाला है, क्योंकि अनुमान लगाया जा रहा है। तो ये जो हमारा theory का पेपर जो मैं आज समझा रहा हूँ, ये हमारे आईटीआई के 2021 के एग्जाम के लिए भी अच्छा है, और जो हमारे मेट्रो यूपी का जो पेपर होगा, यूपी मेट्रो का पेपर होगा हमारा 17 अप्रैल को, उसके लिए भी महत्वपूर्ण है, क्योंकि theory के क्वेश्चन जो होते हैं वो रिपीट होते रहते हैं, इसलिए क्रमवार तरीके से आप समझिए। मैं समझाता हूँ आपको। ये जो हमारा पेपर है, ये हमारा पेपर 200 नंबर का है। 200 नंबर का क्यों है, इसकी वजह है क्योंकि इसमें हमारा theory और एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्ड दोनों का एक साथ पेपर आया था, लेकिन क्वेश्चन अलग-अलग रहेंगे। पहले हमारे theory के क्वेश्चन रहेंगे, फिर हमारे एम्प्लॉयबिलिटी स्किल्ड के क्वेश्चन रहेंगे। इसका समय जो रहेगा, समय 3 घंटे रहेगा और इसमें निगेटिव मार्किंग रहेगी जो नीचे दिखाई गई है। इसमें वन फोर्थ की निगेटिव मार्किंग है। हम क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। तो जो हमारे theory के क्वेश्चन है उन्हें ध्यान से समझिए, क्योंकि ये क्वेश्चन हमें हमेशा काम आएंगे, चाहे हमारा आईटीआई का पेपर हो, चाहे हमारा नौकरी वाला पेपर हो। तो हम क्वेश्चन शुरू करते हैं। हमारा पहला क्वेश्चन जो है, ध्यान से समझेंगे, क्वेश्चन में सारा कुछ अच्छे से बताऊंगा। एक माइक्रोमीटर में एक थिम्बल स्केल विभाजन का मान होता है। जैसे देखिए इसमें लिखा है थिम्बल स्केल विभाजन। थिम्बल स्केल विभाजन का मतलब होता है एक थिम्बल के खाने का मान। तो जो थिम्बल के खाने का मान होता है वो माइक्रोमीटर की लीस्ट काउंट के बराबर होता है। तो हमारी माइक्रोमीटर की लीस्ट काउंट जो होती है वो zero point zero one M M होती है। तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, तनुकृत हाइड्रोक्लोरिक अम्ल। ये, ये जो लिखा हुआ है दूसरे नंबर पे तनुकृत हाइड्रोक्लोरिक अम्ल, इसे हम बोलते हैं एच सी एल, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है। तो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल जो होता है ये हमारे जो हमारी सोल्डरिंग या ब्रिजिंग होती है उसमें फ्लश का काम करता है। तो ये हमारी जिंक सीट जो रहती है, जिंक की कोटिंग हुई जो सीट रहती है, जीआई सीट बोलते हैं, उसमें इसका प्रयोग फ्लश के रूप में किया जाता है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं थर्ड क्वेश्चन पर। थर्ड क्वेश्चन जो हमारा है, इसमें देखिए आप ध्यान से, माइक्रोमीटर का न्यूनतम गिनती। अब न्यूनतम को हम इंग्लिश में लीस्ट काउंट कहते हैं। तो लीस्ट काउंट जो माइक्रोमीटर की होती है वो zero point zero one M M होती है। तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। और मैं एक बात और बता देता हूँ, कोई भी माइक्रोमीटर हो, चाहे वो इनसाइड माइक्रोमीटर हो, आउटसाइड माइक्रोमीटर हो, डेप्थ माइक्रोमीटर हो, डिजिट माइक्रोमीटर हो, सारे माइक्रोमीटर सबकी लीस्ट काउंट 0.01 mm होती है मीट्रिक में। और ब्रिटिश की मैं साइड में लिख देता हूँ zero point zero zero one inch, ये ब्रिटिश सिस्टम में होती है। तो दोनों याद कर लीजिए। चौथा क्वेश्चन हम करते हैं। चौथा क्वेश्चन हमारा है, किस भाग का उपयोग माइक्रोमीटर गहराई की रेंज में परिवर्तन करने के लिए किया जाता है। यानी हमारा एक डेप्थ माइक्रोमीटर है, तो डेप्थ माइक्रोमीटर में हमें अलग-अलग गहराई की माप लेनी है। तो हम कैसे चेक करेंगे, कैसे इसकी माप को बढ़ाएंगे घटाएंगे, रेंज को परिवर्तित करेंगे। देखिए इसमें लिखा हुआ है रेंज परिवर्तन। तो इसमें एक्सटेंशन रॉडें आती हैं, जैसे अधिक गहराई का लेना है तो हम बड़ी रॉड लगा सकते हैं, और छोटी गहराई का लेना है तो छोटी रॉड लगा सकते हैं, तो उसे हम एक्सटेंशन रॉड कहते हैं। और एक्सटेंशन रॉड को हम विस्तार रॉड के नाम से जानते हैं। लेकिन इसमें विस्तार रॉड यदि समझ में ना आए तो इसका जो पेपर रहता है इंग्लिश में भी रहता है, जो उसी पेपर के साथ में रहता है, तो इंग्लिश में भी आप इस ऑप्शन को देख सकते हैं यदि आपको हिंदी में समझ में नहीं आ रहा। जैसे मान लीजिए आपने डी ऑप्शन देखा विस्तार रॉड, लेकिन विस्तार रॉड हमें समझ में नहीं आ रहा, तो यही डी ऑप्शन इंग्लिश वाले कन्वर्जन में जाके हम एक्सटेंशन रॉड देख सकते हैं। तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं फाइव नंबर वाला क्वेश्चन, एक ड्रिलिंग मशीन पर जॉब ड्रिल करते समय किस कार होल्डिंग डिवाइस गोल जॉब को सहारा देता है। तो इसमें जो कीवर्ड है हमारा वो गोल जॉब है। तो हमारे गोल जॉब को जो सहारा दिया जाता है वो किससे दिया जाता है, या बहुत ही कई बार पढ़ चुके हैं। तो गोल जॉब को सहारा देने के लिए हम किसका उपयोग करते हैं, वी ब्लॉक का उपयोग करते हैं। तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा, क्योंकि जो सिलेंड्रिकल गोल जॉब होते हैं वो भी ग्रुप में फंस जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं छठवां क्वेश्चन, फोर्ज में ताप के लिए स्टॉक का सबसे अच्छा विस्थापन क्या है। यानी हम फोर्जिंग, फोर्ज कार्यक्रिया कर रहे हैं, फोर्ज कार्यक्रिया करने के लिए हमें जो ताप होता है वो ताप हमें कहाँ अच्छा मिलेगा, तो इसको मैं बहुत अच्छे से आपको बता देता हूँ पहले चित्र बना करके। जैसे जो हमारी भट्टी रहती है तो भट्टी में इस तरीके से हमारा कोयला रहता है, इस तरीके से जो कोयला होता है इस तरीके से नीचे आग रहती है। तो इसमें हमें लोहे को कहाँ रखना है ये मैं बता देता हूँ। जैसे मान लीजिए लोहा है, हमने लोहा सबसे नीचे रख दिया, मान लीजिए सबसे नीचे, इधर नीचे से जाली लगी, लगी रहती है, नीचे से हवा आती है। तो अगर हमने लोहा सबसे नीचे रख दिया जिस प्लेस में हमने अभी रखा, तो ये लोहा जो है नीचे से गर्मी कहाँ से, जाली से, जाली से कोई गर्मी नहीं मिलेगी, और जो ऊपर की जो गर्मी है जो ऊपर निकल जाएगी। तो ये हमारी गलत पोजीशन है, हमें कोयले के ज़्यादा नीचे नहीं रखना है। हमें कहाँ रखना है वो मैं बता देता हूँ। इसको जो हमें जॉब को रखना है वो कोयले के थोड़ा ऊपर रखना है, जहाँ मैंने ब्लैक रंग से बनाया है, कोयले के ऊपर रहेगा और हल्का सा ढका हुआ रहेगा, दो चार दस पीस इसके कोयले के जो रहेंगे इसके ऊपर से रहेंगे। तो इससे क्या फ़ायदा होगा, नीचे के कोयले की गर्मी हमारे इस जॉब को मिलेगी और हमारा जो जॉब होगा वो गर्म हो जाएगा। तो कोयले इसमें देख गहरे अंदरूनी से आने वाले आग के साथ टायरों के बीच कोयले की एक पतली परत से ढकी हुई आग के शीर्ष पर, तो इसका बी आंसर राइट आंसर होगा। इसका मतलब मैं समझा देता हूँ, कोयले की एक पतली परत से ढका हुआ, यानी इसके इस जॉब के ऊपर हमारी, जैसे मान लीजिए हमारा ये जॉब है ऊपर रखा हुआ है, ये जिसको मैंने ब्लू रंग से बनाया, और इसके ऊपर पतली परत बनाएंगे। किसकी पतली परत हम कोयले की बनाएंगे, ऐसी कोयले की जो मैं रेडियस में रेड रंग से बनाया हूँ। और ज़्यादातर कोयला इसका नीचे रहेगा, ज़्यादातर कोयला इसका नीचे रहेगा। नीचे कोयला रखने से क्या फ़ायदा होगा, इसकी जो पूरी हीट मिलेगी हमारे ब्लू रंग के जॉब को मिलेगी, तो हमारा जॉब जो है अच्छे से गर्म हो जाएगा। ये क्वेश्चन कई बार अच्छे अच्छे पेपरों में भी आ चुका है और आईटीआई में तो आता ही रहता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं सेवन क्वेश्चन, माइक्रोमीटर के सिद्धांत पर आधारित। तो माइक्रोमीटर जो हमारा होता है वो नट बोल्ट के सिद्धांत पर कार्य करता है। क्यों करता है इसकी हम वजह बता देते हैं। जब भी कोई क्वेश्चन हम करते हैं तो हमें क्यों करना बहुत जरूरी है, क्योंकि क्यों करने से हमें हमारी मेमोरी में वो क्वेश्चन अच्छे से बैठ जाता है। तो माइक्रोमीटर की जब हम थिम्बल को घुमाते हैं तो थिम्बल को घुमाने से हमारा स्पिंडल आगे जाता है, यानी घुमाने से कोई चीज़ आगे जाती है तो उसमें चूड़ी रहती है, और चूड़ी किस में रहती है, नट बोल्ट में रहती है, क्योंकि जब हम नट बोल्ट को घुमाते हैं तभी हमारा नट बोल्ट कसता है, इसीलिए हमारा माइक्रोमीटर का स्पिंडल भी आगे तब जाता है जब हम स्पिंडल को घुमाते हैं, थिम्बल को घुमाते हैं। तो ये चूड़ी का सिद्धांत, और चूड़ी का सिद्धांत जो होता है वो नट बोल्ट होता है। तो नट बोल्ट भी इसका आंसर सही होगा और चूड़ी का सिद्धांत भी इसका राइट आंसर हो जाएगा। आठ नंबर क्वेश्चन हम करते हैं, वर्नियर कैलिपर का उपयोग मापने के लिए किया जाता है। हम वर्नियर कैलिपर का उपयोग किसके लिए उपयोग करते हैं? तो वर्नियर कैलिपर से हम बाहरी माप भी ले सकते हैं, अंदरूनी माप भी ले सकते हैं और गहराई भी ले सकते हैं, क्योंकि इसमें तीनों काम होते हैं। तो इसका आंसर उपरोक्त आंसर राइट आंसर, सभी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। कठोरपन प्रक्रिया के बाद धातु अधिक हो जाती है। जब हम किसी चीज़ में नाइन्थ में क्वेश्चन में हीट ट्रीटमेंट का क्वेश्चन है और इसमें हार्डनिंग वाला क्वेश्चन बताया गया है कि जब हम किसी जॉब की हार्डनिंग करते हैं तो हार्डनिंग करने से भंगुर हो जाता है, उसमें हार्डनेस तो आ जाती है लेकिन ब्रिटलनेस भी आ जाती है, वो हमारा जॉब टूटने लगता है। नेक्स्ट क्वेश्चन दसवां क्वेश्चन हम करते हैं, किस हथौड़े का उपयोग सीट मेटल कार्य के लिए किया जाता है? जब हम सीट मेटल वर्क में कार्य करते हैं तो सीट टेढ़ी मेढ़ी रहती है, उस सीट को सीधा करने के लिए हम लकड़ी के हथौड़े का उपयोग करते हैं। इसे हम वुडन हैमर, इसे हम वुडन, वुडन, वुडन यानी लकड़ी, वुडन हैमर के नाम से भी जानते हैं। इलेवेंथ क्वेश्चन, ड्रिल चक का उपयोग क्या पकड़ने के लिए किया जाता है? तो हमारा जो ड्रिल चक होता है ये सीधी सेंक वाले ड्रिल को पकड़ता है। जिस जो मैं ड्रिल की सेंक आपको बना के दिखा देता हूँ, इस तरीके से हमारी ड्रिल की सेंक रहती है, ए, सीधी सेंक होती है, नीचे फ्लूट वगैरह रहते हैं, पॉइंट रहते हैं। तो स्ट्रेट सेंक, सीधा सेंक, तो इसका का आंसर राइट आंसर हो जाएगा। टेपर सेंक जो होता है ये टेपर सेंक मोस्ट टेपर में बना होता है। आर्बर जो रहता है, आर्बर हमारा उपयोग होता है जो हमारा ड्रिल चक का ऊपर वाला टेपर वाला हिस्सा होता है, ड्रिल चक के ऊपर जो मशीन के स्पिंडल में बनता है उसे हम आर्बर कहते हैं। तो ये क्वेश्चन भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, चक के ऊपर वाले हिस्से को आर्बर कहते हैं। सॉकेट ये तब आता है जब हमारी ड्रिल की जो सेंक होती है वो मोटी होती है, मशीन के स्पिंडल में नहीं बनती है, तो हम सॉकेट का उपयोग करते हैं। Next question twelfth number question, riveting में प्रयोग किए जाने वाले रिविट सेट का क्या उद्देश्य होता है? तो एक हमारा रिविट सेट होता है, रिविट सेट का उपयोग दोनों सीटों को दबाने के लिए उपयोग किया जाता है। मैं एक चित्र बना के आपको बता देता हूँ। मान लीजिए एक सीट ये है और एक सीट ये है, इसमें हमने एक रिविट डाल दी। रिविट कैसे डालेंगे हम? इस तरीके से रिविट डालते हैं, रिविट का हेड नीचे रहता है। लेकिन इसमें क्या होता है, इन सीटों के बीच में गैप रहता है। देख लीजिए, अभी मैं रेड रंग से बता देता हूँ, दोनों सीटों के बीच में गैप है, तो इसको हमें दबाना पड़ता है। तो किस तरीके से हम रिवेट सेट का यूज करते हैं, रिवेट सेट में बना के आपको दिखा देता हूँ। इस तरीके का एक टूल रहता है, इस तरीके का ऐसे। तो जब हम इसको ऊपर से इधर से दबाते हैं, हैमर से, हैमर के द्वारा ठोकते हैं इस तरीके से ऊपर से, तो ये क्या है, दोनों सीटों को दबा देता है, तो हमारी सीटें पास पास आ जाती हैं। तो इसमें देख लेते हैं, एक दूसरे के काफ़ी नज़दीक सीट को लाना है, तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। हथौड़े का स्ट्राइकिंग हिस्सा क्या होता है? तो हमें सबसे पहले स्ट्राइकिंग समझना पड़ेगा। स्ट्राइकिंग का मतलब होता है चोट लगाना। तो चोट किससे लगाई जाती है? हैमर के आई होल से तो लगती नहीं है, हैंडल से चोट नहीं लगती है, चीक्स चीक बीच वाला हिस्सा होता है हैमर का, उससे चोट नहीं लगती। पीन, पीन या फेस इसका आंसर होगा, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा, पीन या फेस। यदि पीन लिखा है तो पीन होगा और फेस लिखा होगा तो फेस होगा। अब अगला क्वेश्चन करते हैं, फोर्टीन नंबर क्वेश्चन पे हम आ जाते हैं। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन ये है, अधिक स्पेटर का उपयोग के लिए किया जाता है। इसमें उपयोग दिया गया है, वैसे ये दोष होता है। अधिक स्पेटरिंग जो हमारे इलेक्ट्रोड में होती है, इलेक्ट्रोड का जो मेटल होता है वो छिड़क छिड़क कर जॉब के ऊपर ऐसे ऐसे जम जाता है, उसे हम स्पेटर कहते हैं। ये अत्यधिक विद्युत धारा के कारण होता है, ये दोष होता है, ये बाहर से दिखाई देने वाला दोष होता है जो वेल्डिंग में उत्पन्न होता है, अधिक विद्युत धारा के कारण होता है। एक जो फिफ्टीन नंबर वाला क्वेश्चन है, वेरी वेरी मोस्ट क्वेश्चन है, वेरी वेरी मोस्ट for metro UP metro exam, ये जरूर आएगा, आप इसको नोट कर लीजिए और समझ लीजिए। इसमें एक माइक्रोमीटर है, इसमें zero point zero three M M की निगेटिव त्रुटि है। तो जो निगेटिव त्रुटि होती है इसको सही करने के लिए जोड़ा जाता है, प्लस किया जाता है। जैसे हम यदि कर्जे में हैं, हमने कोई बैंक से लोन लिया है, तो उस कर्जा को हमें ऋण को चुकाने के लिए कुछ पैसा जो है जोड़ना पड़ेगा, तभी हम उस कर्जा को चुका सकते हैं। तो उसमें हमें ऐड करना पड़ेगा रीडिंग में, तो हम ऐड करके बता देते हैं पच्चीस पॉइंट फाइव टू, पच्चीस पॉइंट फाइव टू में हम पॉइंट जीरो थ्री ऐड करेंगे, ऐड करेंगे तो पच्चीस पॉइंट फाइव फाइव हमारा आंसर आ जाएगा। तो हमारा जो है बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा पच्चीस पॉइंट फाइव फाइव। यदि यही पॉजिटिव त्रुटि होती तो पॉजिटिव त्रुटि होती तो हम उसको माइनस करते, तो ये क्वेश्चन चेंज हो सकता है। कभी नेगेटिव त्रुटि हो सकती है तो जोड़ देते हैं, पॉजिटिव त्रुटि होती है तो घटा सकते हैं। ये क्वेश्चन आ हंड्रेड परसेंट मेट्रो यूपी के मेट्रो आईटीआई के एग्जाम में आना है, ध्यान रखिए आप। सोलह नंबर क्वेश्चन है, एक फोर्ज में कार्य वस्तु की गर्मी का तापमान अनुमानता से आकलन करते हैं। यानी फोर्जिंग हम कर रहे हैं कोई भी जॉब की, तो उस तापमान का कैसे हम अनुमान लगाएंगे कि हमारा ये जॉब गर्म हुआ कि नहीं हुआ। तो ये जो भी हम किसी जॉब को जब गर्म करते हैं भटिया में रख करके, तो उसको उसकी गर्मी को हम उस जॉब के रंग को देखकर करते हैं। यदि लाल रंग हुआ, पीला रंग हुआ, तो ये रंग को देखकर हम अनुमान लगाते हैं। जितना लाइट रंग होगा, जितना व्हाइटनेस की तरफ जाएगा उसका टेम्परेचर उतना अधिक होगा, और जितना चेरी रेड की तरफ जाएगा उसका टेम्परेचर उतना कम होगा। यानी कि हम रंग देखकर ताप का आकलन करते हैं। तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, एक टेप के द्वारा एक छिद्र की चूड़ी बनाने के बाद यह पाया गया कि चूड़ी का क्रेस्ट पूर्ण रूप से निर्माण नहीं हुआ। किसी होल में हमने चूड़ी काटी तो चूड़ी काटने के बाद हमने देखा कि हमारी चूड़ी जो है पूरी गहराई तक नहीं बन रही है। तो उसका वजह मैं बता देता हूँ। जब भी किसी होल में, जैसे मान लीजिए ये होल है, किसी होल में हमें चूड़ी काटना पड़ती है तो जो हमारा टेप का साइज रहता है, मान लीजिए ये टेप बना दिया मैंने, ये टेप है, तो इस टेप से हमें छोटा होल करना पड़ता है ताकि हमारा जो टेप जाए इसमें ये फंस फंस कर जाएगा। जब फंस के जाएगा तभी चूड़ी बनाएगा, तो होल हमें छोटा करना है। अगर हम होल बड़ा कर देंगे तो चूड़ी पूरी गहराई तक नहीं बनेगी। तो देख लेते हैं, पहला ऑप्शन में लिखा है, पहले ऑप्शन में जो दिया गया है पहला ऑप्शन, टेप ड्रिल से थोड़ा अधिक छिद्र आकार, तो ये फर्स्ट आंसर इसका राइट आंसर होना चाहिए। आपने जो है टेप ड्रिल से थोड़ा अधिक छिद्र आकार, पर्याप्त अपर्याप्त कूलेंट ये तो होगा नहीं, टेप कटिंग एज का टूटा होना ये भी नहीं, टेप ड्रिल आकार से थोड़ा कम छिद्र, यानी टेप ड्रिल आकार से थोड़ा कम छिद्र। अगर हम छोटा छिद्र कर देंगे तो, तो चूड़ी सही बनेगी, तो ये तो राइट आंसर हो जाएगा। इस तो इसका फर्स्ट आंसर राइट आंसर होना चाहिए। यदि हम अधिक चौड़ा छेद कर देंगे तो उसमें हमारा टेप जो है ढीला चला जाएगा, तो इसलिए इसका आंसर फर्स्ट आंसर होगा। एनविल किसके बने होते हैं? तो एनविल का क्वेश्चन बहुत लोगों को कंफ्यूजन करता है कि भैया हम कास्ट स्टील आंसर लगाएं कि माइल्ड स्टील लगाएं। तो सबसे पहले आप इसमें देखिए कहीं कास्ट स्टील दिख रहा नहीं दिख रहा, तो इस क्वेश्चन का answer mild steel right answer हो जाएगा, क्योंकि कास्ट स्टील नहीं। यदि कास्ट स्टील होता है ऑप्शन में तो हम कास्ट स्टील आंसर लगाएंगे, माइल्ड स्टील को इग्नोर कर देंगे। नेक्स्ट है नाइनटी नंबर क्वेश्चन हमारा, किस प्रकार के गैर विनाशी टेस्ट, अब गैर विनाशी टेस्ट आपको समझना पड़ेगा। इस टेस्ट को हम बोलते हैं नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। जब किसी जॉब को हम किसी फैक्ट्री में बनाते हैं तो उसको चेक करना पड़ता है, तो दो चेकिंग होती है। एक चेकिंग होती है किसी चीज़ को मतलब तोड़ करके या उसमें कोई ना कोई काट पीट करके जो टेस्ट होता है उसे हम बोलते हैं डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। और एक टेस्ट ऐसा होता है जिसको हम देख कर करते हैं। तो दो टेस्ट होते हैं। जैसे मैं एग्जाम्पल लेके आपको बताता हूँ कि किसी रसगुल्ले को हमें चेक करना है तो रसगुल्ले को अगर हम देख कर चेक करेंगे कि बढ़िया रंग है, काला रंग है, तो वो हो गया गैर विनाशी टेस्ट जो आपके इसमें दिया गया है, गैर विनाशी नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। और यदि हमें अंदर से देखना है उस रसगुल्ले को तो हम फोड़ कर देखेंगे कि कहीं उसमें गांठ तो नहीं है, तो रसगुल्ला तो फूट जाएगा, तो वो टेस्ट होता है डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। जैसे लोहे को अगर हम एक्सरा करें और अंदर देखें कि लोहे में वेल्डिंग अच्छी हुई कि नहीं, तो एक्सरा करके यदि हम करेंगे तो वो होगा नॉन डिस्ट्रक्टिव टेस्ट। यदि हम लोहे को काट कर चेक करेंगे तो वो डिस्ट्रक्टिव टेस्ट होगा। अब देख लेते हैं इसमें, तो ये पेनिट्रेशन वाला ये तो डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है, हमें नॉन डिस्ट्रक्टिव चाहिए। चुंबकीय कण टेस्ट ये भी हमारा जो है डिस्ट्रक्टिव टेस्ट है। अब हमारे पास नॉन डिस्ट्रक्टिव दो बचे, पहला है देखकर और दूसरा है रेडियोग्राफिक करके। अब वेल्डिंग के हमें अंदर के दोष चेक करना है, तो अंदर के दोष भाई हम देख कर तो कर नहीं सकते क्योंकि ऊपर ऊपर हम देखेंगे तो इसका ए आंसर भी गलत आंसर हो जाएगा, फर्स्ट आंसर भी गलत होगा। ऊपर की ऊपर की गलती को हम देखकर चेक कर सकते हैं, तो इसमें हम उसका रेडियोग्राफिक अर्थात उसका एक्सरा हम करेंगे, वो अंदर की गलतियों को बिना किसी खराबी के, आप बिना काट पीट के हम उसको चेक कर सकते हैं। तो इसका डी आंसर राइट आंसर होगा। ये भी बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन। ये नए स्टॉक के बाद एक नई लोहे की आरी निम्न के कारण ढीली हो जाती है। जब हम किसी आरी को या किसी हेक्सा ब्लेड को, इस तरीके की हेक्सा ब्लेड जो रहती है उसको हेक्सा फ्रेम में बांधते हैं तो वो ढीली हो जाती है। हम बार बार उसको टाइट करते हैं, ढीली हो जाती है। तो ये ढीले होने का एक ही कारण होता है ब्लेड में खिंचाव। जब हम हेक्सा ब्लेड को आगे पीछे चलाते हैं तो उसमें खिंचाव होता है, खिंचाव के कारण हमारी ब्लेड जो है ढीली हो जाती है। रेती की लंबाई टिप से डेड डैश तक नापी जाती है। तो एक रेती जो होती है, फाइल होती है, उसको कहाँ से कहाँ तक हम मापते हैं, तो फाइल को जो है हमेशा टिप से लेके हील तक के बीच की दूरी से नापा जाता है। तो इसमें देखिए टिप तो लिख दिया, टिप से कहाँ तक, हील तक, तो इसका बी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं 22 नंबर क्वेश्चन। एक बिंग कंपास का आकार डॉट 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 के बीच की रेंज में होता है। अब बिंग कंपास, तो बिंग कंपास कुछ लोग नहीं समझ पा रहे होंगे, तो बिंग कंपास को हम शुद्ध भाषा में प्रकार कहते हैं। प्रकार जो रहता है उसमें हम सर्किल भी बना सकते हैं और उससे वृत्त भी बना सकते हैं, चाप भी लगा सकते हैं, सारी काम कर सकते हैं। तो इसका जो हमारी रेंज होती है वो 50 एम एम से 200 एम एम तक रहती है। इससे बड़े बनाने के लिए हम ट्रेमल का उपयोग करते हैं। इसका 23 नंबर क्वेश्चन, फोर्ज में नियोजित मुख्य आग रोधक सामग्री चिकनी मिट्टी, दीना, ये दो प्रकार की ब्रिक्स होती हैं ईंटें। एक होती है डिनास ब्रिक्स, अब इसमें डिनाज लिख दिया है, जो हमारी आग की ईंटें होती हैं, डिनाज ब्रिक्स और टाल्क ब्रिक्स, ये दो प्रकार की ईंटें होती हैं जो भट्टी के दीवार बनाने में यूज की जाती हैं और इसका जो टेम्परेचर होता है ये 1700 डिग्री सी टेम्परेचर तक सहन कर सकती हैं बिना पिघले। तो जो बड़ी बड़ी भट्टियाँ होती हैं जिसमें बहुत मात्रा में लोहा पिघलाया जाता है, उसकी दीवारों को डिनाज और टॉल्क ब्रिक्स दो प्रकार की ईंटों से बनाया जाता है। ये स्पेशल ईंटें होती हैं, ये नॉर्मल ईंटें नहीं होती हैं। तो इसका टेम्परेचर जो मेल्टिंग पॉइंट होता है वो 1700 डिग्री सी होता है। इसका 24 नंबर क्वेश्चन, फोर्ज दुकान में, अब फोर्ज दुकान को तुम लोग फोर्ज शॉप बोलिए, जहाँ पर हम फोर्जिंग कहते हैं, प्रयोग किए जाने वाले स्विच टूल है जो कि बने होते हैं। तो हमारे जितने भी स्विच टूल होते हैं, स्विच टूल एक प्रकार का हमारा फोर्जिंग शॉप में काटने वाला टूल होता है। तो काटने वाला टूल हाई कार्बन स्टील का बना होता है। तो फर्स्ट आंसर इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं 25 नंबर क्वेश्चन, फोर्ज दुकान में प्रयोग किए जाने वाले किस प्रकार के हथौड़े का भार 1 से 2 किलो होता है? तो जो हमारे फोर्जिंग शॉप में दो हथौड़े अधिकतर यूज होते हैं, एक होता है हमारा हैंड हैमर, एक होता है स्लेज हैमर। जो हमारा छोटा वाला हैमर होता है उसे हम हैंड हैमर कहते हैं, जिसका वजन 2 किलो से 1 किलो से 2 किलो तक होता है। एक स्लेज हैमर होता है जो बी नंबर पर दिया गया है, इसका वजन हमारा 2 किलो से 10 किलो तक होता है। भारी चोट नकारने के लिए हम स्लेज हैमर का उपयोग करते हैं, जो दोनों हाथों से पकड़कर चलाया जाता है। और हैंड हैमर जो होता है, हाथ हथौड़ा होता है, वो एक हाथ से पकड़कर भी हम चला सकते हैं उसको। इसके बाद 26 नंबर क्वेश्चन, ड्राइंग आउट प्रक्रिया एनविल पर की जाती है। एक ड्राइंग आउट प्रोसेस होता है, ये भी हमारे यूपी मेट्रो के एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। दो क्रियाएं होती हैं, एक होती है ड्राइंग आउट और एक होती है सेटिंग आउट। तो ड्राइंग आउट के बारे में पहले बताता हूँ, जो आपके इस क्वेश्चन में दिखाया गया है। ड्राइंग आउट, ड्राइंग आउट क्या होता है, किसी मोटे जॉब को और मोटा ना करके और पतला कर दिया जाए तो ये होती है ड्राइंग आउट। जैसे ये मोटा जॉब था तो इसमें क्या होती है, लंबाई बढ़ जाती है, उसका जो मोटाई होता है ये क्रॉस सेक्शन कम हो जाता है, इसे बोलते हैं ड्राइंग आउट। और एक होती है ड्राइंग आउट, एक होती है सेटिंग आउट। सेटिंग आउट में क्या करते हैं, हम जो लोहा होता है उसकी मोटाई को और बढ़ा देते हैं। जिस तरीके से ऐसी मोटाई हम बढ़ा दें, इतना मोटा इसको कर दें, ये जो बीच वाला लोहा था तो ऊपर जो हो रहा है ये सेटिंग आउट हो रहा और नीचे हो रहा वो ड्राइंग आउट हो रहा। तो दो प्रकार की क्रिया मैंने आपको बता दी। तो ये कहाँ पर की जाती है, एनविल के फेस पर रख कर की जाती हैं, कि क्योंकि हम जो भी ठोक पीट करेंगे, इसको पतला करेंगे, वो हम एनविल के फेस पर रखकर करेंगे। इसका 27 नंबर क्वेश्चन, रिविट के पहले से निर्मित हेड से समर्पित होता है। यानी अब आपको थोड़ा सा हिंदी में समझ में नहीं आ रहा होगा तो हम इंग्लिश में देखेंगे। समर्पित का मतलब सपोर्ट करता है। तो रिविट का पहले से बना हुआ जो हेड होता है, रिविट का पहले से बना हुआ एक हेड होता है। कैसे हेड होता है मैं बता देता हूँ। इस तरीके से जो हमारी रिविट रहती है जैसे, तो इसमें एक हेड बना हुआ रहता है, जैसे मैंने हेड बना दिया, तो ये हेड जो होता है ख़राब ना हो जाए तो इसके नीचे एक डोली लगाई जाती है। डोली किस तरीके से लगाई जाती है मैं आपको बता देता हूँ। ये मिटा करके इसको साफ करके नीचे हम डोली लगाते हैं। डोली क्यों लगाते हैं? ताकि हमारा हेड ख़राब ना हो। तो डोली में इस तरीके का एक स्लॉट रहता है, इस तरीके से डोली रहती है जिससे हेड रेस्ट कर जाता है इस तरीके के स्लॉट होते होने से। और ऊपर हम इसमें रिफ्टिंग करेंगे, रिफ्टिंग तो ऊपर से रिफ्टिंग का हेड बन जाएगा और नीचे हमारा जो बना हुआ हेड है वो ख़राब नहीं होगा। तो एक डोली लगा देते हैं। डोली से आप समझते ही हो, डोली एक प्रकार की ऐसा टूल होता है जो रिविट के हेड को सहारा देता है, सपोर्ट करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं 28 नंबर क्वेश्चन जो है, एनविल वर्ग छिद्र, तो एनविल की जो हमारा एनविल होती है, निहाई होती है, इस तरीके का ऊपर हिस्सा होता है, एक फेस होता है जिसे हम फेस कहते हैं। इसमें दो प्रकार के होल होते हैं, एक होता है राउंड होल और एक होता है स्क्वायर होल। तो जो राउंड होल होता है इसमें हम पंच पकड़ते हैं, इसे हम प्रिंचल कहते हैं। और जो हमारा स्क्वायर होल होता है इसमें हम हार्डाई पकड़ते हैं, हार्डाई जिसका सेंक चौकोर होती है। तो दोनों होलों के नाम मैंने बता दिए। राउंड होल का नाम है प्रिंचल होल और स्क्वायर होल का नाम है हार्डाई होल। हार्डाई, हार्डाई को हिंदी में कठोर डाई लिखा देखिए इसमें, तो बी आंसर में लिखा कठोर डाई, इसको आप इंग्लिश में देखोगे तो हार्डाई आपको मिल जाएगा जो आपके पेपर में अवेलेबल रहेगा। नेक्स्ट 29 नंबर क्वेश्चन करते हैं, सामान्यीकरण करते समय घटक को ठंडा किया जाता है। सामान्यीकरण का मतलब होता है नॉर्मलाइजिंग, और नॉर्मलाइजिंग में हम जो को कमरे के तापमान में ठंडा करते हैं, ये ध्यान रखिए, नॉर्मलाइजिंग क्रिया कमरे में होती है। कैसे? नॉर्मलाइजिंग का मतलब होता है नॉर्मल हो जाना। तो जब भी कोई व्यक्ति गुस्सा हो जाता है तो बंद कमरे में वो एक घंटे के लिए बैठ लेता है, तो उसकी जितनी भी गुस्सा होती है वो गुस्सा निकल जाती है और व्यक्ति नॉर्मल अवस्था में आ जाता है। इसी तरीके से बच्चे भी करते हैं, बच्चे जब गुस्सा हो जाते हैं तो कमरे में आराम से 10-15 मिनट के लिए बैठ जाते हैं और नॉर्मल हो जाते हैं। तो नॉर्मलाइजिंग की क्रिया होती है, बंद कमरे में होती है, इसीलिए आप कमरे का शब्द याद रखेंगे कि जो भी लोहे की नॉर्मलाइजिंग क्रिया कराएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं थर्टी नंबर क्वेश्चन, रेती की आकृति को एक किससे निर्दिष्ट किया जाता है? तो हमारा रेती जो रहती है, रेती लंबाई चौड़ाई मोटाई, लेकिन इसमें क्रॉस सेक्शन होता है तो सभी आंसर तो है नहीं, इसलिए इसका आंसर हमें क्रॉस सेक्शन लगाना पड़ेगा। वैसे रेती को जो हम लेते हैं लंबाई आकार कट ग्रेड से लिया जाता है, लंबाई आकार कट ग्रेड, तो इसमें आकार तो है नहीं दोस्त, आकार भी नहीं है, कट भी नहीं है, ग्रेड भी नहीं है। अब इसमें क्रॉस सेक्शन दिया गया है, सॉरी दोस्तों इसका आंसर क्रॉस सेक्शन नहीं होना चाहिए। रेती का जो साई लिया जाता है, रेती का साई लंबाई आकार कट और ग्रेड, तो कट ग्रेड नहीं है, आकार, आकार दिया है, लंबाई आकार, तो आकार सही है, सही है, इसका आंसर क्रॉस सेक्शन ही होगा, क्रॉस सेक्शन लिया जाता है क्योंकि हमारी स्क्वायर फाइल होती है तो स्क्वायर बोल देते हैं हम। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, इसमें स्क्राइबर किसके बने होते हैं? तो स्क्राइबर जो हमारे होते हैं, स्क्राइबर हाई कार्बन स्टील के बनाए जाते हैं क्योंकि इससे धातु को छीला जाता है, हाई स्पॉटों को छीला जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, खाना बनाने वाले बर्तनों के लिए प्रयुक्त सोल्डर है, जो हमारे स्टेनलेस स्टील होता है तो उसके लिए हम किस सोल्डर का उपयोग करेंगे? तो तांबा जो रहता है इसके लिए हम कॉपर का यूज करते हैं। Next question, acetylene gas cylinder का रंग होता है। ये 33 नंबर क्वेश्चन कई बार एग्जाम में आ चुका है, लोग इसमें बहुत कंफ्यूजन में रहते हैं। क्या कंफ्यूजन में रहते हैं? अब उनके पास ये कंफ्यूजन रहता है कि इसमें मैरून रंग भी है और लाल रंग भी है, भैया कौन सा इसमें हम लगाएं? तो मैं बता देता हूं आपको, एसिलीन सिलेंडर का यदि रंग पूछा गया है और दोनों रंग है, मैरून है लाल है, तो हम मैरून रंग लगाएंगे, और यदि मैरून नहीं है तो हम उसका आंसर फिर लाल रंग लगाएंगे। इसलिए अभी दोनों आंसर है तो हमारे तरफ से इसका answer maroon answer right answer होगा। Next question 34 number question, welding spark से आंखों की रक्षा करता है। वेल्डिंग जो हमारी स्पार्क होती है इसमें कलर्ड ग्लास होता है, हमारा जो कलर्ड ग्लास होता है वो रेजिन, रेजिन से बनाया जाता है, तो इसका डी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं 35 नंबर क्वेश्चन, सोल्डरिंग बिट के लिए प्राथमिकता सामग्री है, यानी सोल्डरिंग बिट जो हमारी होती है 35 नंबर क्वेश्चन में सोल्डरिंग बिट कॉपर की बनी होती है, तो इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। कॉपर की क्यों बनी होती है? कॉपर ऐसी जगह यूज किया जाता है जो अपनी हीट को दूसरी जगह ट्रांसमिट कर देता है। ट्रांसमिट करना क्यों करना? क्योंकि कॉपर के अंदर हीट की और विद्युत की चालकता सबसे अच्छी होती है, इसीलिए जो हमारा वेल्डिंग टॉर्च का जो नोजल होता है वो भी कॉपर का बना होता है, सोल्डरिंग की बिट भी कॉपर की बनी होती है, हमारा जो इलेक्ट्रोड होल्डर होता है वो भी कॉपर का बना होता है। तो इसलिए आपको तीन क्वेश्चन मैंने बता दिए हैं। अगला thirty six number question, paint करने से पहले एक धातु सीट में मोटी जंग को हटाने के लिए किस ब्रश का उपयोग करते हैं? तो उसके लिए हम वायर ब्रश का उपयोग करते हैं, ये तार का ब्रश होता है उससे हम कर सकते हैं। थर्टी सेवन नंबर क्वेश्चन, यदि एक रोगी मुँह से मुँह फूंक मारने के उपचार की प्रक्रिया नहीं दे रहा है, यानी किसी व्यक्ति को हम मुँह से मुँह लगाकर सांस दे रहे हैं फिर भी वो कोई रिएक्टिव रिएक्शन नहीं दे रहा है, तो क्या करना चाहिए उसे? हम उसे हमें तुरंत ही जो है अस्पताली सुरक्षा देनी चाहिए। उसको हम बड़ा जो अस्पताल होता है वहाँ पर हमें उसको भेज देना चाहिए, क्योंकि जब हम उसको सांस दे रहे हैं तो वह कोई रिएक्शन नहीं कर रहा है तो उसकी हालत बहुत ज़्यादा गंभीर है। नेक्स्ट है थर्टी एट नंबर क्वेश्चन है, किस प्रकार की छेनी का उपयोग कीवे, तो कीवे काटने के लिए हम क्रॉस कट चीजल का उपयोग करते हैं, क्योंकि का से क्रॉस कट है और का से कीवे है। ये ट्रिक मैं कई बार अपने पुराने वीडियो में बता चुका हूँ, का से कीवे, का से क्रॉस कट, तो इसका आंसर क्रॉस कट चीजल हो जाएगा। इसका थर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, धातु का वह गुण जिससे ये जिससे इसे एक पतली चादर में खींचा जा सकता है। तो धातु का वह गुण जो होता है जिसे हम पतली पतली तार, सॉरी इसमें पतली तार लिखा गया है, तो पतली तार बनाई जा सकती है। तो तार बनाने का गुण डक्टिलिटी होता है, इसमें इसमें डक्टिलिटी को हम तन्यता कहते हैं, लेकिन इसमें एक भी आंसर तन्यता नहीं है। देखिए फर्स्ट में भी तन्यता नहीं है, सेकंड में भी नहीं है, थर्ड में नहीं, फोर्थ में नहीं। अब आप इंग्लिश देखोगे तो इंग्लिश में मैंने जब देखा तो मैं चौंक गया, क्योंकि इसमें बी आंसर में डक्टिलिटी दिया और डक्टिलिटी को आघात वर्णिता लिख रहा है जो गलत है, इसको उसको तन्यता लिखना चाहिए, डक्टिलिटी को तन्यता कहते हैं। खैर हम इंग्लिश का देखकर आंसर लगाएंगे तो इस तरीके की यदि समस्या आती है, आपको तन्यता आंसर नहीं मिलता है तो आप उसको इंग्लिश में देखोगे डक्टिलिटी मिल जाएगा, और बी ऑप्शन में डक्टिलिटी दिखा तो हम बी ऑप्शन ही टिक करेंगे, चाहे हिंदी में कुछ भी लिखा हो। नेक्स्ट क्वेश्चन हम करते हैं, रेती की उत्तलता क्या होती है, यानी रेती जो हमारी फाइल होती है वो बीच में उभरी हुई बनाई जाती है। फाइल उभरी हुई बनाने का क्या मकसद होता है इस तरीके से, इससे क्या होता है जब हम रेती पर प्रेशर डालते हैं तो रेती हमारी दोनों तरफ से दबती है, तो इसे दबने के बाद हमारी जो है सतह गोलाई में नहीं बनती है। तो इसमें देखिए जब दाब लगाया जाता है तो रेती सीधी हो जाना, तो इसका डी आंसर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, हल्के ड्यूटी कार के लिए किस ड्रिलिंग मशीन का उपयोग करते हैं? तो हल्के ड्यूटी कार के लिए हम हल्की ही ड्रिलिंग मशीन का उपयोग करेंगे भाई, तो इसका आंसर हो जाएगा बेंच टाइप ड्रिलिंग मशीन, ये छोटी ड्रिलिंग मशीन होती है। इन चारों ऑप्शन में मैं जो चारों ऑप्शन इधर दिए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, मृदु स्टील को काटने के लिए छेनी का कोण कितना होता है? ये भी बहुत ही कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, फोर्टी टू नंबर क्वेश्चन। तो मैंने इसमें भी एक ट्रिक बताई थी कि नॉर्मली हमारा चीजल का कोण साठ डिग्री होता है, लेकिन यदि माइल्ड स्टील का क्वेश्चन पूछा गया और उसमें पचपन डिग्री आंसर में है तो हम आंसर क्या लगाएंगे, पचपन डिग्री, तो हमारा अभी आंसर होगा पचपन डिग्री। यदि पचपन नहीं होता तो हम साठ डिग्री आंसर लगा देते। अगला फोर्टी थ्री नंबर क्वेश्चन, किस ग्रेड की रेती का उपयोग धातु की बड़ी मात्रा को तीव्रता से हटाने के लिए उपयोग किया जाता है? यानी धातु को जल्दी से हमें हटाना है तो कौन सी फाइल हमारी धातु को जल्दी हटाएगी? रफ फाइल हटाएगी तो खुरदरी, खुरदरी को हम रफ फाइल कहते हैं। डी आंसर राइट आंसर होगा। फोर्टी फोर नंबर क्वेश्चन, एक मामूली उत्तलता समतल छेनी के कटिंग एज, यानी छेनी का जो कटिंग एज होता है वो थोड़ा ऐसा उभरा हुआ क्यों बना होता है? उभरा हुआ इसलिए बना होता है ताकि कॉर्नर हमारे मेटल में ना धंस जाए। तो देखिए सिरों की खुदाई को रोकना, कॉर्नर को धंसने से बचाने के लिए उसके बीच वाले भाग को थोड़ा सा कॉन्वेक्स शेप में बनाया जाता है। इसके बाद 45 नंबर क्वेश्चन, एक कठोर स्टील घटक को टेम्पर करने का क्या उद्देश्य है? यानी कि किसी भी हार्ड किए हुए मेटल को टेम्पर क्यों किया जाता है, टेम्पर करने का क्या उद्देश्य है? तो टेम्पर करने के बाद अभी भी मैंने पिछले क्वेश्चन में बताया है कि टेम्पर करने से ब्रिटलनेस का गुण आ जाता है, जिससे हमारी धातु टूटने लगती है, हार्ड तो हो जाती है पर टूटने लगती है, तो उस टूटने के गुण को कम करने के लिए टेम्परिंग की जाती है। तो बी आंसर राइट आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन करते हैं, 46 नंबर क्वेश्चन आ गया है, एक मीट्रिक माइक्रोमीटर के थिम्बल पर कितने निशान होते हैं? तो थिम्बल पर 50 निशान होते हैं। किस पर? मीट्रिक माइक्रोमीटर पर। लेकिन ब्रिटिश माइक्रोमीटर जो हमारा होता है, एक और होता है माइक्रोमीटर जिसे हम कहते हैं ब्रिटिश माइक्रोमीटर, जो ब्रिटिश हमारा माइक्रोमीटर होता है उसके थिम्बल पर 25 निशान होते हैं। ये ध्यान करने वाली बात है क्योंकि कभी भी एग्जाम में आ सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा 47 नंबर क्वेश्चन, कौन सा एक मार्किंग माध्यम सूखने में अधिक समय लेता है? तो इसमें हमारा जो चौक पाउडर होना चाहिए, लगभग चौक पाउडर सबसे अधिक, तीनों चार जो ऑप्शन दिए गए सबसे अधिक सूखता है क्योंकि इसमें पानी मिक्स रहता है। इसके बाद अगला 48 नंबर क्वेश्चन, मुलायम शोल्डर में कौन कौन सी, तो इसमें हमारा शोल्डर में बताया कि शोल्डर में कौन कौन सी चीज़ें रहती है। तो शोल्डर में लेड और टिन होता है, तो फर्स्ट आंसर राइट आंसर हो जाएगा इसका लेड एवं टिन। लेकिन यदि हार्ड शोल्डर आ जाएगा तो उसमें हमारी चांदी की मात्रा आ जाएगी, सिल्वर की मात्रा आ जाएगी। तो यदि इसमें लिखा जाए टिन लेड प्लस सिल्वर तो हार्ड शोल्डर हो जाएगा हमारा, लेकिन टिन और लेड अकेला लिखा हुआ है तो हमारा सॉफ्ट शोल्डर होगा। इसके बाद है फोर्टी नाइन नंबर क्वेश्चन, डिवाइडरों के आकारों को डॉट डॉट से निर्दिष्ट किया जाता है। तो डिवाइडर का आकार कैसे निर्दिष्ट किया जाता है? तो पिवट से, देखो इसमें प्राइवेट लिख दिया, सी आंसर में प्राइवेट लिखा हुआ है, जबकि ये होना चाहिए पिवट। पिवट और पॉइंट के बीच की दूरी से, तो इसका सी आंसर राइट आंसर होगा। इसका fifty number question, try square का उपयोग के लिए करते हैं। तो जो हमारी गुनिया होती है, जो ट्राई स्क्वायर होता है, स्टॉक और ब्लेड, ये नीचे मैंने स्टॉक बनाया, तो ये दो काम करता है, ये तो 90 डिग्री चेक करता है और दूसरा समतलता, सतह की समतलता को चेक करता है। तो चारों ऑप्शन में 90 डिग्री चेक करना कहीं नहीं है, तो दूसरा जो आंसर बनाया मैंने बताया है सतह की समतलता को चेक करना, तो इसका सी आंसर राइट आंसर हो जाएगा। लेकिन इसमें एक बात और ट्राई स्क्वायर में ध्यान करने वाली बात है, ये केवल नाइन्टी डिग्री को चेक करता है, मापता नहीं है। जो मेट्रो में क्वेश्चन आ सकता है, जो यूपी मेट्रो का सत्रह अप्रैल को पेपर है। तो दोस्त इस तरीके से आप हमारे वीडियो को देखते रहिए और समझते रहिए। हम जितना कोशिश है उतना अधिक से अधिक आपको समझाएंगे और अच्छे अच्छे क्वेश्चन अपलोड करेंगे और आप आईटीआई में पास होंगे, यूपी मेट्रो में भी पास होंगे। आपने हमारा वीडियो पूरा देखा इसलिए ओके।